Welcome back, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म Daynight Classes पे। आपको आधुनिक भारतीय इतिहास से रिलेटेड पूरा MODERN HISTORY का चैप्टर कराया जा रहा है। पूरी बुक, कई सारी बुक का कंपाइलेशन है ये। महत्वपूर्ण बिंदुओं के साथ विस्तारपूर्वक जानकारी और साथ ही साथ जो प्रश्न पूछे जाते हैं सभी परीक्षाओं में, उन सभी के इसमें एमसीक्यू भी कराए जाएँगे। साथ ही साथ आपको ये बता दें कि एनसीईआरटी की एमसीक्यू सीरीज जियोग्राफी की चल रही है। जल्द ही आपको जो है एनसीईआरटी की एमसीक्यू सीरीज हिस्ट्री की भी देखने को मिलेगी। तब तक के लिए आपको ढेर सारा जो है वीडियो को शेयर करना है, लाइक करना है। तो देखिए, हम आपको जो बता रहे थे MODERN HISTORY में, वो हम आपको पूरा अवध प्रांत ख़त्म कर दिया था हमने। सादत खां और आसफुद्दौला, शुजाउद्दौला, वाजिद अली शाह तक के हम पहुँच चुके थे। अब इसके बाद हम आते हैं हैदराबाद। ये देखिए, हैदराबाद हमारा राज्य रहा। हैदराबाद में क्या है, हैदराबाद जो है आसफजाही वंश की स्थापना करी थी दक्कन में। एक मुग़ल सूबेदार नियुक्त किए चिनकिलिच खां, इनको निजामुल मुल्क भी बोला जाता है। चिनकिलिच खां को सत्रह चौबीस में उन्होंने हैदराबाद की स्थापना करी थी। मुग़ल सम्राट मोहम्मद शाह ने चिनकिलिच खां को आसफ जहाँ की बाद में उपाधि प्रदान कर दी। इन्हें दक्कन का वायसराय कहा जाता है। पूछा जाता है दक्कन का वायसराय किसे? आसफ जहाँ यानी चिनकिलिच खां को बोला जाता है। चिनकिलिच खां की उपाधि औरंगजेब ने और निजामुल मुल्क की उपाधि फर्रुख सियार ने प्रदान करी थी। इनको निजामुल मुल्क भी बोला जाता था। सत्रह सौ अट्ठाईस में इनकी डेथ हो गई थी। सत्रह सौ चौबीस में एक युद्ध हुआ था सकूर खेड़ा। सकूर खेड़ा के युद्ध में चिनकिलिच खां ने मुगल सूबेदार मुबारिज खां, मुबारिज खां को जो है पराजित भी किया था। हिंदुओं के प्रति काफ़ी उदार थे। इन्होंने एक हिंदू पूरन चंद को अपना इन्होंने दीवान भी बनाया था। हैदराबाद भारतीय राज्यों में पहला राज्य था जिसने सत्रह सौ अट्ठावन में सहायक संधि आश्रित सेना रखना स्वीकार किया था। सहायक संधि किस उस टाइम गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड वेलेजली। ये थे आपके लॉर्ड वेलेजली। तो सहायक संधि सत्रह सौ अट्ठानवे में जो करी थी, सबसे पहला भारतीय राज्य था जिसने जो है स्वीकार करी थी। फिर आता है कर्नाटक। साउथ के बारे में अब चल रहे हैं। ये कर्नाटक की स्थापना जो है स्वतंत्र राज्य के रूप में ये भी था सादतुल्ला खां ने माना जाता है। इन्होंने आरकाट को अपनी राजधानी बनाया था। आरकाट कर्नाटक का जो है, इसमें जो प्रयोग भारतीय कर्नाटक का ज़्यादातर जो यूज़ होता था, जो वहाँ पे मतलब इंडो और अंग्रेज और फ्रेंच यानी ब्रिटिश और फ्रेंच के युद्ध के मैदान के रूप में काफ़ी किया गया। अब आते हैं राजपूत। राजपूत आपको पता है जब से अकबर के टाइम से थोड़ा ये लाइमलाइट में आए थे। इनके राजपूतों मेवाड़ों से रिलेशन भी रहे, साथ ही साथ महाराणा प्रताप से इनका डिस्प्यूट भी रहा था। अठारहवीं शताब्दी के राजपूत शासकों में सवाई राजा मिर्जा जयसिंह का नाम सर्वोपरि है। इन्हें सवाई राजा की उपाधि दी थी मुगल बादशाह फर्रुखसियार ने।
कुछ लोग कहते हैं कि औरंगजेब ने प्रदान करी थी। इन्होंने विज्ञान और कला के केंद्रों के रूप में जयपुर की स्थापना करी। सवाई राजा जयसिंह, मिर्जा जयसिंह ने जो है करी थी जयपुर शहर की स्थापना। कुशल शासक थे, विधिवेत्ता थे, खगोल शास्त्री, नगर नियोजक थे, नगर संस्थापक और वैज्ञानिक इनको माना जाता है। जयसिंह ने मथुरा, उज्जैन, दिल्ली और वाराणसी में वेदशालाओं का भी निर्माण कराया कई जगह पे। जयसिंह ने जिज मोहम्मद शाही नाम से सारणियों का एक सेट तैयार करवाया था, जिससे खगोल शास्त्र में संबंधी पर्यवेक्षण में मदद मिलती थी। तो पूछा जाए तो किसने कहा था? मिर्जा जयसिंह ने। जयसिंह ने जो है यूक्लिड की जो रेखागणित के तत्व का संस्कृत भाषा में अनुवाद कराया था, यूक्लिड। जयसिंह संस्कृत, मराठी, तुर्की, फारसी और अरबी भाषा के ज्ञाता भी थे। सवाई और मिर्जा के अतिरिक्त जयसिंह को सरमदे राजाए हिंद, अब सरमदे राजाए हिंद श्री राज धीराज की उपाधि भी मिली थी। फिर एक आपका राज्य आता है भरतपुर। ये जाट राज्य माना जाता है। इसकी स्थापना चूड़ामन और बदन सिंह ने करी थी। चूड़ामन की मृत्यु के बाद बदन सिंह अगला जाट राजा बना। इसने दीग, कुंबेर, वेद तथा भरतपुर में चार दुर्गों की स्थापना भी करी थी। अहमद शाह अब्दाली ने बदन सिंह को राजा की उपाधि दी थी। अगला जाट राजा आपके सूरजमल बने थे। इसे जाट जाति का प्लेटो यानी अफलातून भी बोला जाता है। ये अफलातून वर्ड वहीं से निकल के आया है। रुहेलखंड, अब ये एक स्वतंत्र राज्य था। इसकी स्थापना की थी वीर दाऊद और उनके पुत्र अली मोहम्मद खान ने। रुहेलखंड, बुंदेलखंड और रोहेलखंड एक ही पास है। स्वतंत्र राज्य रोहेलखंड था। राज्य में उत्तर में कुमाऊं से दक्षिण में गंगा नदी तक फैला था। फिर आपका आता है मैसूर, ये इंपॉर्टेंट है। हैदर अली के टाइम से देखिए ये इंपॉर्टेंट रहा है। तालीकोटा का युद्ध लड़ा गया था पंद्रह सौ पैंसठ में। तो वेंकट द्वितीय के समय मैसूर में जो है वाडियार वंश चलता था, उसकी स्थापना की सोलह सौ बारह में। इस वंश के अंतिम शासक चिक्का कृष्णराज द्वितीय थे और वास्तविक सत्ता देवराज और नंदराज के हाथों में थी। हैदर अली का जन्म सत्रह सौ बाईस में मैसूर के कोलार जिले में हुआ था। हैदर अली के पिता फतेह मोहम्मद मैसूर किले में सेना के अधिकारी थे। सत्रह सौ पचपन में हैदर अली को डिंडीगुल के किले का फौजदार नियुक्त किया गया। सत्रह सौ उनचास में सैनिक के रूप में शामिल हुए थे। अपनी योग्यता के बल पर शासक भी बने ये। फ्रांसीसियों से के सहयोग इन्होंने किया सत्रह सौ पचपन में एक आधुनिक शस्त्रागार की स्थापना इन्होंने करी थी। सत्रह सौ इकसठ में हैदर अली के पास मैसूर की समस्त शक्ति केंद्रित हो गई थी। अब फर्स्ट एंग्लो मैसूर वार होता है। डेट पूछा जाता है कब से कब तक रहा, सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर तक।
अंग्रेजों की आक्रामक नीति का पहला युद्ध ये परिणाम था। हैदर अली ने अंग्रेजों के विरुद्ध मराठे तथा निजामों से संधि करके संयुक्त मोर्चा सेना बनाई थी इन्होंने। हैदर अली के नेतृत्व वाले मोर्चे ने अंग्रेजों के मित्र राज्य कर्नाटक पर भी उन्हें आक्रमण कर दिया था। अब कालांतर में निजाम हैदर का साथ छोड़कर अंग्रेजों की ओर हो गए। फिर हैदर ने क्या किया, मैंगलोर पर आक्रमण किया, बम्बई पर पराजित किया अंग्रेजी सेना को। दक्षिण की रियासतों का हैदर अली प्रथम व्यक्ति जिसने अंग्रेजों को पराजित किया था, ये आपसे पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है। फिर अब उस टाइम गवर्नर जनरल कौन थे? गवर्नर लॉर्ड वेलास्ट थे। फिर सत्रह सौ उनहत्तर में अंग्रेजों ने जो है हैदर अली से मद्रास की संधि करी थी, ये पूछा जाता है। मिलान में मद्रास की संधि कब हुई थी? मद्रास की संधि हैदर अली और अंग्रेजों के बीच हुई थी सत्रह सौ उनहत्तर में। अब इस संधि से अंग्रेजों को काफ़ी जो है अपने ऊपर एक ब्लेम जैसे क्या कहते हैं, धब्बा लग जाता है। फिर सत्रह सौ तिहत्तर में अंग्रेजों ने मैसूर में स्थित फ्रांसीसी कब्जे वाले माहे राज्य पर फिर से आक्रमण किया। माहे एक द्वीप है, उस पर इन्होंने आक्रमण किया और उस पर अधिकार कर लिया। फिर सेकेंड एंग्लो मैसूर वार होता है सत्रह सौ अस्सी से सत्रह सौ चौरासी। इसमें एक बार फिर हैदर निजाम और मराठों से अंग्रेजों के विरुद्ध संधि कर ली थी। सत्रह सौ अस्सी में हैदर अली ने कर्नाटक पर आक्रमण कर द्वितीय एंग्लो मैसूर युद्ध की शुरुआत भी कर दी। अब यहाँ जनरल वैली जो है बुरी तरह परास्त होकर अर्काट पर अधिकार कर लिया। सत्रह सौ इक्यासी में हैदर अंग्रेज का सामना जनरल आयरकूट से हुआ। अब आयरकूट कौन थे? उन्होंने पोर्टोनोवा के युद्ध में हैदर को परास्त किया था, लेकिन इसका कुछ से तत्कालीन कोई लाभ नहीं मिला था। तो सत्रह सौ बयासी में क्या होता है, हैदर ने फिर अंग्रेज सेना को पराजित करे, दो बार पराजित करे, लेकिन घायल होने के कारण इनकी जो है सात दिसंबर सत्रह सौ बयासी को उनकी डेथ हो जाती है। अब हैदर अली ने क्या किया था, अपने काल में तांबे सोने के सिक्कों पर शिव, पार्वती और विष्णु की मूर्तियां अंकित कराई थी। फिर सत्रह सौ चौरासी तक हैदर के पुत्र ने टीपू सुल्तान अब आते हैं, उनका उदय होता है और second Anglo Maratha Anglo Mysore war होता है सेकेंड, और दोनों पक्षों में मैंगलोर की संधि संपन्न होती है और युद्ध समाप्त हो जाता है। मैंगलोर की संधि किसके बीच हुई सत्रह सौ चौरासी में? टीपू सुल्तान और अंग्रेजों के मध्य। अब इस टाइम जब संधि हुई तो गवर्नर जनरल कौन था, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, जनरल वारेन हास्टिंग्स थे। फिर टीपू सुल्तान सत्रह सौ बयासी सत्रह सौ निन्यानवे तक रहा। ये अपने पिता की मृत्यु के बाद गद्दी पर बैठे। ये पढ़े लिखे शासक थे। इनको अरबी, फारसी, उर्दू, कन्नड़ सभी भाषाओं का इन्हें ज्ञान था। उन्होंने अपने नवीन प्रयोगों में अंतर्गत नई मापतौल की इकाई, नवीन मुद्रा, संवत का प्रचलन किया। सर थॉमस मुनरो ने टीपू के बारे में लिखा था, टीपू नई रीत चलाने वाला अशांति आत्मा है।
टीपू ने अपने पिता, देखिए यहाँ पे गलत लिखा है, टीपू ने अपने पिता हैदर अली के विपरीत खुलेआम सुल्तान की उपाधि धारण की और सत्रह सत्तासी में अपने नाम का सिक्का भी इन्होंने जारी करा दिया था। टीपू द्वारा जारी सिक्कों पर हिंदू देवी देवताओं, शिव पार्वती विष्णु के चित्र होते थे। टीपू ने वर्षों और महीनों के नाम में अरबी भाषा का प्रयोग किया था, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। टीपू सुल्तान ने श्रृंगेरी के जगतगुरु शंकराचार्य के सम्मान में मंदिरों के पुनर्निर्माण हेतु धनदान की, धनदान भी किया। इन्होंने श्रृंगेरी मंदिर में देवी शारदा की मूर्ति का भी निर्माण कराया था। अब फ्रांसीसी क्रांति से उन्हें प्रभावित होकर श्रीरंगपट्टनम में जैकोबियन क्लब की स्थापना की, उसका सदस्य बना और स्वयं को नागरिक टीपू कहलाने लगा। टीपू ने अपनी राजधानी जो है श्रीरंगपट्टनम में फ्रांस और मैसूर के जो युद्ध हुए थे उसके प्रतीक के रूप में स्वतंत्रता का वृक्ष भी लगवाया था। टीपू सुल्तान ने विदेशी राज्यों से मैत्री संबंध बनाए। अंग्रेजों के विरुद्ध सहायता प्राप्त करने के उद्देश्य से अरब, कस्तूनिया, वारसराय, काबुल और मॉरिशस में जो है अपना दूत मंडल भेजा था। अंग्रेजी जो सेना थी इनको ये भा नहीं रहा था, इन्होंने नौसेना बोर्ड का गठन किया सत्रह सौ छियासी करीब और अपने रॉकेट तकनीक का टीपू दुनिया का पहला रॉकेट मैन माना जाता है। सर उस टाइम सबसे पहला रॉकेट जो है इन्हीं के टाइम पे उन्होंने ही लाया था। दुनिया का पहला रॉकेट मैन कहा जाए तो वो टीपू सुल्तान है। मिसाइल मैन आपके अबुल कलाम आज़ाद जी हैं। लंदन के प्रसिद्ध साइंस म्यूजियम में आज भी टीपू के सुल्तान के जो है रॉकेट रखे गए हैं। फिर क्या होता है, मैंगलोर, मुलीदाबाद, दजीदाबाद, इन सब में उन्होंने पोत का निर्माण कराया था, जहाँ पे घाट बनाए थे। आधुनिक उद्योगों की स्थापना में उन्होंने रुचि रखी थी। फ्रांसीसी जल सेना के एक लेफ्टिनेंट रियो को इन्होंने नियुक्त किया था अपना सेनापति। इनके दो प्रमुख हिंदू मंत्री भी थे, पूर्णिया और कृष्णा राव। टीपू की वीरता के कारण उसे शेरे मैसूर भी कहा जाता है। अब थर्ड एंग्लो मैसूर वार होता है, ये टीपू के समय लड़ा गया था। थर्ड एंग्लो मैसूर वार 1790 से बानवे के अंग्रेजों ने मराठाओं और निजामों के सहयोग से, देखिए अब इनके साथ धोखा हुआ, जो इनके साथ रहते थे उन्होंने संधि करी थी टीपू सुल्तान ने मराठाओं अंग्रेजों से, ए, मराठाओं और निजामों से। निजाम तो पहले ही भाग गए, लेकिन मराठाओं ने जो है इनको दगा दे दिया और श्रीरंगपट्टनम पे आक्रमण कर दिया। मिडोज का नेतृत्व इस टाइम हो रहा था, मिंडोज जो था कैप्टन, उसने जो है आक्रमण किया। आक्रमण में टीपू हार जाते हैं और अंग्रेजों और टीपू के बीच सत्रह सौ बानवे में श्रीरंगपट्टनम की संधि संपन्न होती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार एग्जाम में आई है श्रीरंगपट्टनम की संधि। अब इसके अनुसार क्या था कि अपने राज्य का आधा हिस्सा अंग्रेजों को देना पड़ेगा, साथ ही युद्ध के हर्जाने के रूप में तीन करोड़ रुपए अंग्रेजों को देने थे। श्रीरंगपट्टनम की संधि में यह भी शामिल था जब तक टीपू तीन करोड़ रुपए नहीं दे देगा तब तक उसके दोनों पुत्रों को अंग्रेज कब्जे में रखेंगे।
अब इस टाइम गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड कॉर्नवालिस था, ये भी इम्पोर्टेंट है। तो इस संधि पर टिप्पणी करते हुए गवर्नर लॉर्ड कॉर्नवालिस ने, गवर्नर जनरल लॉर्ड कॉर्नवालिस ने कहा था, हमने अपने मित्रों को अधिक भयानक बनाए बिना ही अपने शत्रु को फलदायक रूप से लंगड़ा कर दिया। अब लॉर्ड कॉर्नवालिस के बाद जो है जनरल शोर बनते हैं गवर्नर जनरल, और इन्होंने हस्तक्षेप की नीति अपनाई थी, ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। अब जॉन शोर के बाद लॉर्ड वेलेजली ने जो है पुनः मैसूर पे हस्तक्षेप अधिकार कर लिया। फिर चौथा एंग्लो मैसूर होता है, इसमें टीपू ने अंग्रेजों के मुकाबले के अंतर्राष्ट्रीय सहयोग लेने की दिशा में नेपोलियन से उन्होंने पहली बार पत्र व्यवहार किया और 4 मई सत्रह सौ निन्यानवे को मैसूर पर पूरब की ओर से जनरल हैरिस, कर्नल वेलेजली, पश्चिम से जनरल स्टुअर्ट ने आक्रमण किया और इनकी टीपू सुल्तान की सेना को बहुत ही बुरी तरीके से हराया और फिर टीपू जो है अंत में मारे गए। टीपू की वीरता का उसे नूरे इस्लामुद्दीन शाह शुजा कहा गया। अंग्रेजों ने मैसूर की गद्दी पर फिर से अडियार वंश के एक बालक कृष्णराज को बैठा दिया और इस युद्ध की सफलता जनरल वेलेजली ने कहा था, अब पूरब का राज्य हमारे कदमों में है। मैसूर को जीतने खुशी में आयरलैंड के लॉर्ड, लॉर्ड वेलेजली ने मार्वसिस का जो है उपाधि इनको मिल गई थी। तो अगले वीडियो में हम आपको पंजाब के बारे में बताएंगे। इसमें आपका जो अभी आज हमने आपको बताया टीपू सुल्तान और हैदर अली के बारे में, श्रीरंगपट्टनम की संधि इम्पोर्टेंट है जो कि आपकी सत्रह सौ बानवे में हुई थी। कौन कौन से युद्ध लड़े गए ये इम्पोर्टेंट है। कौन उस टाइम गवर्नर जनरल था, कॉर्नवालिस और वेलेजली का नाम आप बिल्कुल याद रखिएगा, ठीक है। और इसके अलावा कौन सी संधि होती है, मद्रास की संधि होती है सत्रह सौ बयासी में, ये याद रखिएगा। तो ये सभी इंपॉर्टेंट आपको फैक्ट हमने बता दिए हैं। अब आपको क्या करना है, चैनल पर जाकर के इस वीडियो को देखना है, शेयर करना है, लाइक करना है और सब्सक्राइब करना है। तब तक के लिए धन्यवाद।